तो दोस्तों, kalki2898ad के Ashwatthama इंट्रोडक्शन आने से मूवी का क्रेज वापस से बढ़ चुका है और हो भी क्यों ना, एक इंस्पायर्ड डिस्टोपियन फ्यूचर स्टोरी के बावजूद फिल्म के मेकर्स ने हमारी पौराणिक कथाओं को जरा भी इग्नोर नहीं किया है, जिसका सारा क्रेडिट जाता है nag ashwin को कि उन्होंने आज की डेट में इस तरह की डिटेल्स फिल्म के अंदर डाली है कि हर एज का व्यक्ति इस फिल्म के लिए एक्साइटेड नजर आ रहा है। और बाकी मूवी की डिटेल्स में जाए तो सुनने में ये भी आ रहा है कि Ashwatthama की तरह बाकी चिरंजीवियों के कैरेक्टर्स को भी लिखा गया है फिल्म के अंदर, जो कल्कि अवतार का साथ देंगे जब वो कली को हराएगा। बट शायद ये सब एक फिल्म के अंदर दिखा पाना पॉसिबल ना हो क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रश हो जाएगा। But amitabh bacchan as Ashwatthama introduction कर, और ये गारंटी है कि हमें आगे और भी कैरेक्टर्स को देखने को मिलेगा और ये लॉजिकल भी है। और जितनी फैसिनेटिंग और ज़बरदस्त स्टोरी Ashwatthama की है, उसी तरह बाकी चिरंजीवियों के बारे में अगर आप जानते हैं तो आप समझ जाएंगे कि आगे क्या-क्या पॉसिबिलिटीज छुपी हैं। और मैं खुद पर्सनली एक्साइटेड हूँ ये देखने के लिए कि जब कल्कि में परशुराम और हनुमान जी का इंट्रोडक्शन किया जाएगा तो हमारी हिस्ट्री में भी बताया गया है कि किस तरह से सारे चिरंजीवी मदद करेंगे कल्कि अवतार की। बट एक्साइटमेंट इस चीज़ की है कि किस तरह से Ashwatthama को उसकी मणि वापस मिलेगी और किस तरह से वो हेल्प करेंगे कल्कि की। क्या मणि अब तक उनके पास ही थी? इस चीज़ का हिंट मूवी के ट्रेलर में हमें देखने को मिला है कि वो अपनी मणि का तभी इस्तेमाल करते हैं जब शिवलिंग पर पानी गिरना बंद हो जाता है, जैसे वो एक इशारा है कि अब उनके उस कार्य को पूरा करने का समय आ चुका है जिसके लिए उन्होंने कलयुग तक इंतजार किया था। तो भाई अब जो भी है, हाइप क्रिएट तो हो ही गई है, वो कम ही नहीं होनी चाहिए। अब बस इंट्रोज, Trailers, ये सभी का बेसब्री से इंतजार रहेगा। बाकी आप लोग क्या सोचते हो मुझे comment सेक्शन में जरूर बताना। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।